कि आप भी वहाँ थे और गोली आप पर चली थी, वो सामने आ गया, ऐसा लोगों ने बताया।
नहीं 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 मेरे जीवन में मेरे हाथ से एक हत्या हुई है। लोग जो कुछ भी कहें, मैंने एक हत्या की है। रविंदर को जिस आदमी ने मारा है, मैंने हाथ छुड़ा करके और उसको तुरंत राइफल से उसके पीठ पर रख करके मार दिया और मर गया।
आत्मसम्मान जो है ना वो बिल्कुल ऐसे चूर चूर हो रहा है हर दिन की। हम खिलाड़ियों को जब मेडल लेके आते हैं तब तो प्रधानमंत्री जी होते हैं, गृह मंत्री, हर कोई राष्ट्रपति जी हमें सम्मानित करते हैं बड़े बड़े अवार्ड से। लेकिन जब हम सड़कों पर अपने असली चीजें बोलते हैं तो सब छुप जाते हैं, कोई बोलने को रेडी नहीं होता इस चीज के ऊपर। तो दुख ये होता है कि हमारा आत्मसम्मान मान सम्मान तब तक है, दो दिन के लिए है जब हम।
18 जनवरी 2023 को ओलंपिक पदक विजेता विनेश फोगाट, साक्षी मलिक, अंशु मलिक और बजरंग पुनिया समेत 30 अन्य भारतीय पहलवानों ने दिल्ली के Jantar Mantar पर अपनी मांग को लेकर के protest करने लगे। लेकिन ये protest क्यों और किसके विरोध में होने लग रहा है? तो ये protest हो रहा है Wrestling Federation of India यानी WFI के प्रेसिडेंट ब्रजभूषण शरण सिंह के अगेंस्ट में, क्योंकि इन पर महिलाओं पहलवानों के द्वारा sexual harrasment का आरोप लगाया गया है। लेकिन जनवरी में protest को तब ख़त्म कर दिया गया जब सरकार के द्वारा आश्वासन दिया गया था कि एक जांच committee एमसी मैरीकॉम के नेतृत्व में बनेगी, वो जांच committee इस मामले का जांच करेगी। लेकिन कुछ समय बाद पहलवानों के द्वारा आरोप लगाया गया कि WFI के प्रेसिडेंट को ये committee बचाना चाहती है। पहलवानों ने कहा कि उन्हें एक महीने के अंदर कार्रवाई करने का भरोसा दिया गया था, लेकिन तीन महीने बाद भी जांच report को सार्वजनिक नहीं किया गया। बजरंग पुनिया कहते हैं कि committee हमें आज तक नहीं बताया कि report को सबमिट किया गया है या नहीं। इस तरह के लापरवाही को देखते हुए पहलवानों ने एक बार फिर से तेईस अप्रैल को अपनी मांग को लेकर के प्रदर्शन करने लगे। अब सोच कर देखिए, इतना समय बीतने के बाद भी Delhi Police ने कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष ब्रजभूषण सिंह पर एफआईआर तक दर्ज नहीं किया था। लेकिन बीतते समय के साथ साथ इन पहलवानों को राजनीतिक पार्टियां भी अपने समर्थन देने लगी। हालांकि पहले ये पहलवान राजनीतिक पार्टियों को अपने समर्थन में शामिल नहीं करना चाहते थे, लेकिन जब इनके मांग को नहीं सुना गया तब राजनीतिक पार्टियों का समर्थन लेना पड़ा। 28 अप्रैल को नए संसद भवन का उद्घाटन होना था। इस दिन ये पहलवान इंडिया गेट से लेकर के नए संसद भवन तक मार्च निकालने को थे, लेकिन पुलिस के द्वारा इन्हें ज़बरदस्ती अरेस्ट कर लिया गया।
सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर 28 अप्रैल को ब्रजभूषण सिंह के खिलाफ दो एफआईआर दर्ज किया गया। पहला एफआईआर को कनाट पैलेस थाने में नाबालिग पहलवान की शिकायत पर दर्ज किया गया, जिसमें यौन अपराधों से बाल संरक्षण यानी पॉक्सो एक्ट लगाया गया। Delhi Police के अनुसार दूसरा एफआईआर यौन शोषण के आरोप के तहत आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए और तीन सौ चौवन डी के तहत दर्ज किया गया। अभी इसकी जांच की जा रही है, लेकिन पहलवानों के द्वारा प्रदर्शन भी जारी है। इस मामले को पूरा तरह से समझने से पहले आइए ब्रजभूषण सिंह के बारे में कुछ जान लेते हैं। ब्रजभूषण सिंह वर्तमान में बीजेपी के सांसद हैं कैसरगंज से। इसके अलावा रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया यानी WFI के प्रेसिडेंट भी हैं तीन कार्यकाल से। इसी बीच 7 मई को WFI के प्रेसिडेंट पद के लिए चुनाव होना है, लेकिन ये चुनाव के उम्मीदवार की भूमिका में नहीं नजर आएंगे, बल्कि फेडरेशन के किसी अन्य भूमिका में नजर आ सकते हैं। इनके राजनीतिक करियर को कई विवादों से मार्क किया गया है, क्योंकि वे पहले बाबरी मस्जिद मामले में गिरफ्तार भी किए गए थे। इसके अलावा इन पर चोरी, दंगा, हत्या का प्रयास जैसे 38 मामले दर्ज हैं।
मेरे जीवन में मेरे हाथ से एक हत्या हुई है। लोग जो कुछ भी कहें, मैंने एक हत्या की है।
इन पर उन्नीस सौ बानवे में गैंगस्टर दाऊद इब्राहिम के सहयोगियों को मदद करने के आरोप में आतंकवादी और विघटनकारी गतिविधि अधिनियम यानी टाडा लगाया गया था। इस समय साक्षी मलिक, विनेश फोगाट, संगीता फोगाट जैसे शीर्ष पहलवानों ने, जबकि एक नाबालिग समेत सात महिला पहलवानों ने यौन शोषण का आरोप लगाया है। ब्रजभूषण सिंह अपने ऊपर लगे आरोप को सिरे से खारिज करते हुए कहते हैं कि मैं किसी भी प्रकार के जांच के लिए तैयार हूं। ब्रजभूषण सिंह ने नवंबर 2021 में कुश्ती महासंघ के नियमों में हुए बदलाव के हवाला देते हुए कहा कि पहलवान ट्रायल मैच को नहीं खेलना चाहते हैं, इसी वजह से नाराज पहलवान धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। आइए अब जानते हैं कि नियमों में क्या बदलाव हुआ है। दरअसल नवंबर 2021 में भारतीय कुश्ती महासंघ ने अपने नियम में कई बदलाव किए। इसमें तय हुआ था कि ओलंपिक के लिए कुश्ती इवेंट में खिलाड़ियों को चुनने से पहले ओलंपिक कोटा हासिल करने वाले खिलाड़ी को भी ट्रायल देना पड़ सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि ओलंपिक से पहले कई अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट होते हैं। इसमें जीतने वाले खिलाड़ी को ओलंपिक कोटा दिया जाता है। जो देश जितना टूर्नामेंट जीतता है उसके उतना ही ज़्यादा खिलाड़ी ओलंपिक में जा सकते हैं। हालांकि ये प्रतियोगिता ओलंपिक से पहले होता था, इसलिए कुश्ती महासंघ को कहना है कि ओलंपिक के लिए नाम तय करने से पहले सबको ट्रायल देना होगा। इसके अलावा ब्रजभूषण सिंह अपने बचाव में बयान देते हुए कहते हैं कि ये राजनीतिक मामला भी है, क्योंकि 2011 में WFI के पद के लिए दीपेंद्र हुड्डा भी इनके अगेंस्ट में थे, लेकिन वो चुनाव जीत नहीं पाए। हालांकि हरियाणा कुश्ती संघ के अध्यक्ष जरूर बन गए। ब्रजभूषण सिंह के सपोर्ट में उनके प्रतिनिधि संजीव सिंह फेसबुक पर लिखते हैं कि प्रदर्शन पर बैठे चंद पहलवान का संबंध एक ही अखाड़ा से है।
जिसका संबंध दीपेंद्र हुड्डा कांग्रेस के सांसद से है। आइए अब जानते हैं कि इसमें हरियाणा कुश्ती संघ का कहाँ से नाम आ रहा है। राज्यों के टीम को लेकर के कुश्ती महासंघ का कहना है कि कोई भी राज्य नेशनल में केवल एक टीम ही भेज सकता है, जबकि ओलंपिक में सबसे ज़्यादा टीम हरियाणा, रेलवे और सेना से आती हैं। इस नियम में बदलाव के वजह से जो अन्य कमज़ोर राज्य भी हैं उनको भी फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि पहलवानी में ज़्यादातर खिलाड़ी हरियाणा राज्य से ही आते हैं। इस पर हरियाणा कुश्ती महासंघ के सचिव इस नियम का विरोध करते हैं और कहते हैं कि हरियाणा के साथ नाइंसाफ़ी है, इसमें न सिर्फ हरियाणा बल्कि देश के कुश्ती को भी नुकसान होगा। वहीं हरियाणा के पहलवानों का कहना है कि हर राज्य की एक अपनी खास पहचान होती है। हरियाणा कुश्ती में सबसे अच्छा है तो बाकी राज्य अन्य खेल में अच्छा है। यही है पूरा मामला। यदि हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को।